हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे led bulb के बारे में, जो कि तीन वाट का है। और दोस्तों, जो led bulb है, इसके अंदर जो ड्राई सर्किट होता है, यानी जिससे एलईडी जलती है, वो ख़राब हो जाए और ख़राब इस कदर हो जाए कि वो रिपेयर रेबल नहीं हो रह पाए, तो उस कंडीशन में हम दोस्तों उसमें ट्रांसफार्मरलेस सर्किट बनाकर उसका यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, हमने सप्लाई ली और देखिए इसमें सप्लाई हम जोड़ देते हैं। ये दोस्तों हमने सीरीज बना रखी है, लेकिन हमने पहले सप्लाई ऑफ कर रखी है, उसके बाद में हम इसको लगा रहे हैं, जॉइंट लगा रहे हैं। तो ये हमने बल्ब निकाल दिया, देखिए ये नहीं जल रहा है, ये डेड है बिल्कुल। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। देखिए ओनली तीन एल इ डी लगी हुई है इसके अंदर, एक वाट की एक एल ई डी है, टोटल तीन वाट का है ये। अब इसकी जो अंदर पीसीबी है, यानी जो ड्राई सर्किट है, उसको निकाल लेते हैं। दोस्तों जो इसके अंदर सर्किट लगा हुआ है, इसकी जो ड्राई आईसी है वो भी ख़राब है और ट्रांसफार्मर भी ख़राब है। हम आपको चेक करके भी दिखा देंगे। तो इस कंडीशन में दोस्तों इसको रिपेयर अगर किया भी जाए तो इतना ही खर्चा आ जाता है इसमें, इससे बेहतर न्यू पीसीबी मिल जाती है। तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, एक कम पैसे की transformerless पीसीबी लगा देते हैं, जो कि बहुत ही जो है कॉस्टली भी नहीं होती और सही चलती है। तो देखिए दोस्तों, हम आपको दिखा देते हैं, इनपुट दे दें इसमें, ये हमने इनपुट दे दिया है, देखिए तो इनपुट आ रहा है लेकिन आउटपुट नहीं आ रहा है। देखिए ये इसकी ड्राई आईसी भी ख़राब है और ट्रांसफार्मर भी ख़राब है। तो दोस्तों इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, पहले इसको जो इसकी एलईडी है उनसे आउटपुट की वायर हटा लेते हैं। अब दोस्तों इसमें हम एक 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 टेस्ट और करके देखते हैं। देखिए ये एलईडी भी हमने लगा दी, इस कंडीशन में क्या होता है, एलईडी भी शॉर्ट हो जाती है तो आउटपुट नहीं आती है। तो देखिए इनपुट आ रही है, इनपुट आ रही है लेकिन आउटपुट नहीं है इसमें।
आउटपुट नहीं है। तो इस कंडीशन में क्या करेंगे दोस्तों, देखिए ये transformerless सर्किट बनाएंगे हम। तो देखिए ये 400 वोल्ट का कैपेसिटर है और ये वो eletrolight capacitor था, ये poly capacitor है, ये भी 400 वोल्ट का है। और ये एक resistance लेंगे 100 के की और ये चार, चार हज़ार सात डायोड लेंगे चार। तो इस तरह आपको ब्रिज बनाना है इनका, दो इस करके पॉजिटिव निगेटिव और दूसरा पॉजिटिव निगेटिव, ऐसे करके इनको जोड़ लेंगे। अब देखिए जो हमारा पॉजिटिव और निगेटिव निकलता है उसको कैपेसिटर की जो प्लस और माइनस वाली लेग है उसी के अकॉर्डिंग जो डायोड का पॉजिटिव कैथोड और एनोड है उसके अकॉर्डिंग इसको लगा देंगे। और जो पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव दो टर्मिनल निकलते हैं डायोड के, उनको हम सप्लाई देंगे। तो एक के जो पॉजिटिव निगेटिव डायोड का है उस पर एक कैपेसिटर जोड़ देंगे यहाँ पे, और resistance भी लगाएंगे हम। पहले इसको यहाँ पे ऐसे लगा देंगे, तो ये देंगे इसको यहाँ पे। तो ये resistance लगा दिया हमने, अब इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों ये सोल्डरिंग हमने कर लिया है। अब देखिए सर्किट तो ये बन गया है, बस यही कंपोनेंट चाहिए इसमें, इतना ऐसा ही सर्किट है ये। इसकी लेग पे मैंने छोटी कर ली काट के। अब इसमें जो एलईडी है ये, इनको भी दो वायर लेके प्लस और माइनस की, तो एलईडी के प्लस और माइनस की डायरेक्शन देख के लगा देते हैं और ऐसे ही प्लस माइनस यहाँ पे जोड़ देते हैं कैपेसिटर के एक माइनस पे और एक प्लस पे। तो ये जोड़ दिए हमने और सोल्डरिंग कर देते हैं इनको। तो देखिए प्लस और माइनस, माइनस ग्रीन वाला है और प्लस ब्लू वाला। अब देखिए जो दो डायोड के पॉजिटिव और निगेटिव है वहाँ पे भी हम इसी तरह जोड़ेंगे। वहाँ पे आप कोई भी वायर यूज कर सकते हैं, रेड रेड दोनों यूज़ कर सकते हैं, ग्रीन ग्रीन यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम एसी देंगे, इसको एसी इनपुट देंगे। तो डायोड के दो, दो सिरे निकले हैं, माइनस प्लस दोनों साइड के, उन पे लगा देते हैं इनपुट में और थोड़ी लेग बड़ी काट देते हैं जो बल्ब के होल्डर में आसानी से घुस जाए। तो ये हमने दोनों वायर छील ली और ये थोड़ी लंबी करके।
ऐसे घुसा देते हैं। तो ये दोनों जो वायर है वो निकल गई है बल्ब के टर्मिनल में। अब इनको सोल्डिंग कर देते हैं। तो देखिए दोनों टर्मिनल हमने सोल्डिंग कर दिए हैं, जो बची हुई लैग है उनको काट देते हैं। तो ये बची हुई लैग हमने काट दी है। अब दोस्तों क्या करेंगे, ताकि कोई शॉर्ट सर्किट ना हो, इंसुलेशन पेपर लगा देते हैं इसके ऊपर। तो ये इंसुलेशन पेपर है हमारे पास में, इसको काट लेते हैं जितना इसको चाहिए और इसको इसके ऊपर लपेट देते हैं। तो ऐसे घुसा के इसमें इसको लपेट देते हैं और ऐसे डाल देते हैं इसके अंदर और ऊपर से इसको बंद कर देते हैं। देखिए एकदम फिट आ गया और ये इसी कैप भी लगा देते हैं। तो लीजिए दोस्तों, ये बल्ब बन के तैयार हो गया। अब इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल बढ़िया अच्छे से जल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया जलता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने का धन्यवाद। वीडियो अच्छा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।